Hello guys, so welcome back to YouTube channel of teams for win. So I hope आपसे काफ़ी अच्छे हैं, काफ़ी अच्छा विन भी कर रहे होंगे। सो इस पर्टिकुलर वीडियो में जो बात करने वाला है वो है Pakistan women versus West Indies women के बीच में जो लाइक रहेगा इनका फर्स्ट ओडीआई। सो इस मैच को कवर करने जा रहे हैं, क्या कुछ प्लेइंग इलेवन रह सकती है, क्या कुछ लाइक इंपॉर्टेंट अपडेट्स रहेंगे इस मैच के रिलेटेड एंड एक एक प्लेयर के स्टेट्स के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। सो वीडियो को पूरा आखिर तक देखना, बिल्कुल भी आपको स्किप नहीं करना है। एंड अगर आप स्किप करते हो देन मे बी आपको इंपॉर्टेंट पॉइंट या फिर इंपॉर्टेंट अपडेट जो है वो मिस कर सकते हो। सो बिल्कुल स्किप करके नहीं चलना है। बाकी चलते हैं सीधा एकदम प्रीव्यू के ऊपर और अपने जो स्टेट्स है वो एक बार देख लेते हैं। सो उधर से मैच की तरफ आते हैं, Pakistan women versus West Indies women first ODI रहेगा, वेन्यू रहेगा नेशनल स्टेडियम कराची में जो मैच है वो खेला जाएगा। सो पाकिस्तान के अंदर ये मैच खेला जा रहा है। बाकी उसके अलावा डेट एंड टाइम की बात करें, एट्थ नवंबर सुबह साढ़े दस बजे रहने वाला ये मैच। बाकी उसके अलावा लाइव स्ट्रीमिंग अगर आपको देखनी है तो फैन कोड पर होने वाले, जाके देख लेना मैच अगर लाइव अगर आप देखना चाह रहे हो तो। उसके अलावा बात करते हैं पिच की, तो pitch is a decent one for batting and the batters can score run if they can play the waiting game. The Karachi pitch will also help the spinners as well. So ये जो पिच है ना वो स्पिनर्स को थोड़ी सी हेल्प देती है। उसके अलावा बात करूँ तो बैटिंग भी यहाँ पर एक ठीक ठाक सी हो जाती है, अगर लाइक थोड़ा सा रुक कर बैट्समैन खेलते हैं तो, अगर जल्दबाजी अपनी नहीं दिखाते हैं तो सो वो रन जो है काफ़ी अच्छे से बना सकते हैं। उसके अलावा जब बात करते हैं प्लेइंग इलेवन की, तो पाकिस्तान वुमेन की तरफ से मुनीबा अली आपको देखने को मिल जाएगी, उसके बाद में जावेरिया खान के साथ में देन जावेद देखने को मिलेगी, उसके बाद में नीता दार है, आलिया रियाज है, आयशा ज़फ़र है, अनम अमीन है, Sidra Nawaz, Fatima Sana, Diana Baig and then Nashra Sandhu. So ये रह सकते हैं पाकिस्तान वुमेन की जो प्लेइंग इलेवन आज के लिए रहेगी। एंड वहीं जब बात करते हैं वेस्ट इंडीज़ वुमेन की, तो इधर से फिर डियांड्रा डोटिन देखने को मिलेगी, उसके बाद में आपको हेली मैथ्यूज़ देखने को मिल जाएगी, देन स्टीफनी टेलर है, काइशोना नाइट है, शेडियन नेसन है, उसके बाद में काइसिया नाइट भी है, देन शिनल हेनरी है, अनीशा मोहम्मद एक काफ़ी अच्छे पिक हो सकती है कल के लिए। उसके अलावा Shakera Selman, Shamilia Connell and then Aliana Allen आपको जो है देखने को मिलेगी वेस्ट इंडीज़ वुमेन की तरफ से। सो ये जो है कुछ प्लेइंग इलेवन रह सकती है दोनों ही टीम्स की। बाकी अब आते हैं प्लेयर टू प्लेयर स्टेट्स के ऊपर। सो वो थोड़े से ज़्यादा नहीं है, बट जितने भी है वो मैंने आपको लाइक क्लियर कट यहाँ पर लिखे हुए हैं, वो आप आगे डिस्कस करेंगे। बट उससे पहले मैं आपको एक चीज़ और बता दूँ कि इस मैच के रिलेटेड जितनी भी अपडेट्स आने वाली है, जितने भी लाइक सभी जो चीज़ें मिलेंगी ना, अपडेट्स है, टीम है, सजेशन है या फिर दूसरे मैचेस जो रहते हैं उन सभी के रिलेटेड अपडेट्स वगैरह भी, सो वो सारी चीज़ें आपको Telegram Channel पर देखने को मिलती है। सो फटाफट से जाके जो है ज्वाइन कर लेना, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल रखा है, जाके जरूर से लिंक को चेक करना। उसके अलावा अगर आप ज्वाइन करना चाह रहे हो तो आप सर्च करके भी कर सकते हो कुछ इस तरीके से। आपको यहाँ पर कुछ इस तरीके से सर्च करना है at the rate teams for win, कुछ इस तरीके से आप सर्च करोगे तो आपको जो चैनल है वो सबसे मिल जाएगा। ऊपर जो मिलेगा यहाँ पर जो लिंक मैंने डाला हुआ है मेन चैनल का, सेकंड का बास्केटबॉल चैनल का, सो जाके पहले तो मेन चैनल पर क्लिक करना सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट वही है। बाकी अगर आपके यूज़ करो तो देख लेना, बाकी बास्केटबॉल सेकंड चैनल भी ज्वाइन कर सकते हो, काफ़ी सारे अपडेट्स वगैरह वहाँ पर भी डालते रहते हैं। एंड यहाँ पर लाइक आप देखोगे रिजल्ट्स है, गिव अवे के विनर्स वगैरह एंड बाकी सारी चीज़ें जो यहाँ पर मैंने पोस्ट की हुई है, सो जाके ज़रूर से चेकआउट करना। बाकी अब चलते हैं वापस से अपने प्रीव्यू के ऊपर।
सो, अब बात कर लेते हैं पाकिस्तान वुमेन के जो एक एक प्लेयर के स्टैट्स है। मुनीबा अली ओवरऑल 14 मैचेस में 243 रन है 39 हाईएस्ट है। एवरेज अगर हम देखते हैं तो वो थोड़ा सा लाइक आपको कमी देखने को मिलता है। मैं बात करूँ इधर से लाइक वुमेन क्रिकेट की तो फिर ऐसा नहीं है कि यहाँ पर लाइक आपको पचास पचपन का एवरेज देखने को मिलता है। वो लाइक थोड़ा सा मैं बोलूँगा अनप्रडिक्टेबल रहती है वो चीज़ एंड होता नहीं है किसी का ऐसे नॉर्मली। सो बाकी ओवरऑल मैं आपको वैसे बता देता हूँ सेवनटीन पॉइंट थ्री फाइव का एवरेज मुनीबा अली का है। हेड टू हेड में जब आते हैं तो पाँच मैच में एक सौ छप्पन रन है, थर्टी नाइन ही हाईएस्ट है एंड वेस्ट इंडीज़ के अगेंस्ट में जो है अच्छा परफॉर्मेंस दिखाती है, थर्टी वन पॉइंट टू जीरो का एवरेज है। सो ओवरऑल से थोड़ा सा बेहतर है निकल कर जो आ जाता है। बाकी जवेरिया खान है, काफ़ी एक्सपीरियंस है, वन इलेवन मैचेस में एक सौ आठ इनिंग में लाइक सत्ताईस सौ से ऊपर रन है, वन थर्टी थ्री हाईएस्ट है। एवरेज की बात करूँ करीबन ट्वेंटी नाइन है एंड वहीं जब हेड टू हेड में जो एवरेज निकल कर आता है वो है twenty two point five seven का, ट्वेंटी टू मैचेस में फोर ट्वेंटी नाइन रन है। एंड वेन्यू पर जब बात करते हैं तो वो एवरेज थोड़ा सा और बढ़ जाता है, तीस के करीब पहुंच जाता है। सो ये मिलेगा आपको जावेरिया खान की तरफ से। उसके बाद में इराम जावेद है, सिक्सटीन मैचेस में वन ट्वेंटी फाइव रन है, ट्वेंटी वन हाईएस्ट है, एट पॉइंट नाइन टू का एवरेज। एंड बात करूँ हेड टू हेड में तो वो भी कुछ खास नहीं है, सो ज़्यादा लाइक काम की प्लेयर निकल कर आती नहीं आपके लिए इराम जावेद इधर से। उसके अलावा बात करूँ निदा दार की तो एटी टू मैचेस में ग्यारह सौ से ऊपर रन है एंड आपके लिए काम की क्या है कि ऑलराउंडर काफ़ी अच्छे हैं, सेवेंटी थ्री विकेट्स भी इन्होंने पिक किए हुए, सेवनटीन पॉइंट एटीन का बैटिंग में एवरेज है। बात करूँ हेड टू हेड की तो यहाँ पर भी लाइक एटीन नाइनटीन का एवरेज जो है देखने को मिलता है, विकेट्स भी सिक्सटीन है। जब बात करते हैं वेन्यू की तो दो मैच में बाईस रन एंड एक विकेट इधर भी पिक की हुई है, सो काफ़ी सही है निदा दार अगर आप पिक करना चाह रहे हो टीम में। उसके अलावा आलिया रियाज आती है देन नेक्स्ट निकल कर थर्टी थ्री मैचेस में फाइव एट नाइन है रन इनके, लाइक करीबन बीस इक्कीस का जो है एवरेज निकल कर आ जाता है। विकेट्स वगैरह काफ़ी कम है, सात ही विकेट अभी तक पिक कर पाई है। उसके अलावा जब बात करते हैं हेड टू हेड में तो नौ मैच में एटी एट रन है, इलेवन का एवरेज है, दो विकेट इन्होंने पिक किए हुए हैं। वेन्यू की जब बात करता हूँ यहाँ पर थोड़ा सा और लाइक ख़राब हो जाता है हालात, सो वेन्यू पर इतनी ज़्यादा कुछ खास नहीं है। ओवरऑल हेड टू हेड में बोलूँगा पिक करने लायक प्लेयर तो है आलिया रियाज। उसके बाद में आयशा ज़फ़र पर आता है, ट्वेंटी सिक्स मैचेस में है फोर फाइव फाइव इनके रन्स एंड फिफ्टी सिक्स हाईएस्ट, 17.8 का एवरेज है। बात करें हेड टू हेड में तो पाँच मैच में 89, 46 हाईएस्ट, 17.8 का ही जो एवरेज आपको यहाँ हेड टू हेड में भी देखने को मिलता है। वेन्यू जो है वो अवेलेबल नहीं है आयशा ज़फ़र के लिए क्योंकि यहाँ पर खेली नहीं है। उसके अलावा सिद्रा नवाज़ है, 48 मैचेस में टू टू सिक्स है इनके रन, सेवन पॉइंट फाइव थ्री का जो एवरेज है। बात करें हेड टू हेड में तो छः मैच में नौ रन है एंड ये क्यों है क्योंकि काफ़ी नीचे बैटिंग करनी आती है एंड जब बैटिंग करने भी आती है ना तो भी रन नहीं बनाती है। इस वजह से सिद्रा नवाज़ कुछ भी लाइक यूज़फुल आपके लिए प्लेयर बनती नहीं है, चाहे फिर वो बैटिंग हो चाहे फिर वो विकेट कीपिंग हो, कैसे भी इनकी तरफ से आपको पॉइंट देखने को मिलते नहीं है। उसके अलावा अनम अमीन आती है देन नेक्स्ट चौबीस मैचेस में इकतीस विकेट है, इक्कीस बाईस का जो एवरेज है। उसके अलावा बात करूँ विकेट्स की हेड टू हेड में तो सात मैच में दस है, डेफिनेटली काफ़ी वॉच आउट प्लेयर आपके लिए बनेगी। एंड बात तो यहाँ पर है वेन्यू पर दो मैच खेले, सात विकेट्स इन्होंने पिक किए हुए हैं अनम अमीन ने यहाँ पर। बाकी फातिमा सना है उसके बाद में दस मैच में चौदह विकेट है, हेड टू हेड में बात करूँ तो पाँच मैच में ग्यारह है एंड एवरेज काफ़ी ज़्यादा है। उसके अलावा दियाना बैग है, देन थर्टी वन मैचेस में thirty six wickets, twenty eight point five zero का एवरेज। बात करूँ हेड टू हेड में तो आठ मैच में है बारह विकेट। सो जो तीन चार बॉलर है ना, ये काफ़ी अच्छा परफॉर्म करती है। एंड कुछ लाइक सबसे अलग हटके तो जो आपको दिखती है ना वो अनम अमीन इधर से दिखती है, या फिर एक फातिमा सना में बोलूँ तो वो काफ़ी अच्छी पिक निकल कर आ जाती है। उसके अलावा नासरा संधू एक काफ़ी डिसेंट है, लाइक टीम में रखनी ही रखनी है, ऐसा कुछ इनका जो सिनेरियो आता है। थर्टी एट मैचेस में फिफ्टी विकेट्स है, आठ मैच में ग्यारह है। हेड टू हेड पर टीम की एक मेन बॉलर जो है इधर से निकल कर आ जाती है। सो ये तो रहेंगे कुछ पाकिस्तान टीम के अगर मैं स्टेट्स की बात करूँ तो पूरे एकदम प्लेयर्स के। उसके बाद में आता है वेस्ट इंडीज़ वुमेन के ऊपर। तो वेस्ट इंडीज़ की तरफ से सबसे पहले जो रहेगी हमारे पास वो है Deandra Dottin. Like batting bowling दोनों से जो आपको पॉइंट दे सकते हैं। वन ट्वेंटी सेवन मैचेस में तीन हज़ार से ऊपर रन, एवरेज की बात करो तो वो है करीबन ट्वेंटी नाइन का, जो आपको बोल रहा है कि चीख चीख कर कि प्लेयर को लेना ही लेना है। बाकी विकेट्स की बात करो तो सिक्सटी नाइन है, सो काम आने पर बॉलिंग भी कर लेगी एंड विकेट्स भी पिक कर सकती है। ऐसा नहीं कि सिर्फ बॉलिंग करे विकेट ना ले, विकेट जरूर ले सकते हैं। ट्वेंटी टू मैचेस में सिक्स जीरो टू है रन्स एंड जब पाकिस्तान के अगेंस्ट में आती है तो यही एवरेज जो है ट्वेंटी टू, ट्वेंटी एट से बढ़कर जो है वो थर्टी फाइव पर जो निकल कर आ जाता है एंड साथ में दस विकेट्स भी है। सो बैटिंग बॉलिंग दोनों से पॉइंट जो है डियांड्रा डोटिन ने अगेंस्ट पाकिस्तान दिया। उसके बाद में हेली मैथ्यूज़ है, ये ना कुछ ऐसी प्लेयर है, चुनिंदा प्लेयर्स हैं वेस्ट इंडीज़ की टीम से जिनको आपको पिक करना ही करना चाहिए, चाहे फिर आप लाइक उनको कैसे भी करो बट टीम में आपको उनको रखना ही रखना है एंड ऐसे कैप्टन वाइस कैप्टन भी यूज़ करना है। सो उसी में डियांड्रा डोटिन का पहला नाम था। सेकंड आता है हेली मैथ्यूज़ का, फिफ्टी थ्री मैचेस में बारह सौ से ऊपर है रन्स, ट्वेंटी फाइव का जो है एवरेज निकल कर आता है फिफ्टी फोर विकेट्स के साथ में। हेड टू हेड की बात करो तो दस मैच में टू टू सेवन है रन्स, करीबन लाइक पच्चीस साढ़े पच्चीस के करीब एवरेज है एंड बारह विकेट्स भी पिक किए। हेली मैथ्यूज़ काफ़ी लाइक फ्रिक्वेंटली बॉलिंग करती है, डियांड्रा डोटिन कभी करे कभी ना करे, बट हेली मैथ्यूज़ के ज़रूर से ओवर मिलने ही मिलने है। उसके बाद में जो तीसरे नंबर पर आती है ना लाइक वेस्ट इंडीज़ की बैकबोन, वो है स्टेफनी टेलर। सबसे मेन प्लेयर मैं इनको मानता हूँ। वन थर्टी मैचेस में पाँच हज़ार करीबन इनके रन्स होने वाले, कल अगर सत्तर इकहत्तर रन्स बना दे तो पाँच हज़ार भी हो जाएंगे। उसके बाद में एवरेज आप इनका देखो फोर्टी फोर पॉइंट एट का, विकेट्स आप इनके देखो फोर्टी फाइव एंड जब पाकिस्तान के अगेंस्ट में खेलती है ना तो वही जो एवरेज है ना वो सिक्सटी सेवन का हो जाता है। सो कैसे पिक ना करोगे लाइक स्टेफनी टेलर को अपनी टीम में। सो डेफिनेटली ये जो तीन प्लेयर हैं ना इनको आपको टीम में रखना ही रखना है। एंड मेन जो लाइक कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए मटेरियल पिक बनती है वो है स्टेफनी टेलर, इधर से कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई ज़रूर करना इस प्लेयर को। उसके बाद में आती है काइशोना नाइट, forty five, forty five matches में सेवन नाइन सेवन है रन्स, एटी एट के हैश के साथ में ट्वेंटी थ्री पॉइंट फोर फोर का जो है एवरेज है। एंड यही एवरेज जो है बैटिंग में इनका बढ़ जाता है जब वो खेलती है अगेंस्ट पाकिस्तान। सो यहाँ पर ना कुछ ऐसे प्लेयर्स हैं जो जब अगेंस्ट पाकिस्तान खेलते हैं ना तो काफ़ी अच्छा परफॉर्म करते हैं। पहली डियांड्रा है, देन स्टेफनी है एंड थर्ड पर है इधर से काइशोना नाइट। उसके अलावा जब बात करते हैं शेडियन नेशन की तो 46 मैचेस में है फाइव नाइन टू रन, fifteen point five seven का एवरेज है। उसके अलावा हेड टू हेड में नौ मैचेस में एक सौ नौ रन है, सत्ताईस का एवरेज। इनका मैं एवरेज इतना ज़्यादा नहीं बोलूँगा क्योंकि नोट आउट रहती है, इसी वजह से जो एवरेज है वो ज़्यादा है, अदरवाइज रन कुछ लाइक इतने ज़्यादा नहीं बनाए हुए। नौ मैच में एक सौ नौ में बोलूँ काफ़ी नॉर्मल है।
उसके अलावा देन काइशा नाइट आती है तो सेवेंटी वन मैचेस में फिफ्टी फाइव है हाईएस्ट, सेवनटीन पॉइंट एट फाइव का जो है एवरेज है। उसके अलावा जब हेड टू हेड की बात करते हो तो वो थोड़ा सा एवरेज गिर जाता है, फोर्टीन मैचेस में वन ट्वेंटी सिक्स रन है, टेन पॉइंट फाइव जीरो का एवरेज है। अगर आप ऊपर के प्लेयर पिक करोगे तो फिर आप डेफिनेटली शेडियन एंड काइशा नाइट को जो है छोड़ सकते हो। उसके बाद में शिनल हेनरी है जो सेवनटीन मैचेस में one forty two run and ten point one four का है एवरेज। उसके अलावा हेड टू हेड की बात करो तो छः मैच में फिफ्टी फोर है रन, थर्टीन पॉइंट फाइव जीरो का एवरेज है। काफ़ी नीचे बैटिंग आने वाली है, सो इतनी यूज़फुल तो नहीं बनेगी। पर अब जो बॉलर्स निकल कर आ रहे हैं, चार बॉलर्स, इनके बारे में जब बताऊंगा तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ऊपर के लाइक आप हेनरी हो गए, नाइट हो गए, नेशन हो गए, इनको छोड़ सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। अनीशा मोहम्मद 131 मैचेस में 166 विकेट्स है, 20 का एवरेज है। बात करो बेस्ट फिगर की तो वो आप इधर से देख ही सकते हो। उसके अलावा हेड टू हेड की जब बात करते हैं तो 21 मैचेस में 48 विकेट्स, सो देख सकते हो लाइक एक डिफरेंस क्रिएट, जो डिफरेंस है वो क्रिएट हो जाता है जब अगेंस्ट पाकिस्तान ये खेलती है। So definitely Anisha Mohammad and कल भी काफ़ी अच्छे पिक बनेगी क्योंकि स्पिनर है एंड लाइक स्पिनर रोल जो अपना प्ले करने ही करने वाली है ये। बाकी उसके बाद मैं इधर से सकीरा सलमान जो 83 मैचेस में 66 विकेट ले चुकी है, इतनी ज़्यादा इंपैक्टफुल तो नहीं रही है। उसके अलावा बात करूँ हेड टू हेड में तो 14 मैचेस में 13 विकेट्स 24 के एवरेज के साथ में। बाकी देन आते शमीला कोनेल इधर से जो 42 मैचेस में है 23 विकेट्स, जिनका भी लाइक कुछ ज़्यादा इंपैक्ट रहा नहीं है। हेड टू हेड में 12 मैचेस में है 12 विकेट्स। उसके अलावा अलीशा एलियन है जो ज़्यादा मैचेस नहीं खेली है, पाँच मैच में तीन विकेट ही देखने को आपको मिलते हैं। हेड टू हेड जो वेन्यू है वो अवेलेबल नहीं है। सो इधर से आपके लिए लाइक दो तीन प्लेयर निकल कर आते हैं। अनीश मोहम्मद है, शकीरा सलमान है बॉलर में से। उसके अलावा बैटिंग सेक्शन में आपको ऊपर से बताया Dottin, Matthews, Taylor and Knight, ये चार जो है काफ़ी अच्छे पिक बनते हैं। तीन को जो है आप अगर छोड़ना चाहो तो छोड़, जो है छोड़ सकते हो उनको आराम से। सो ये तो रह सकते हैं कुछ player to player stats and all. बाकी कुछ लाइक आपको इंपॉर्टेंट जीएल पिक भी बता देता हूँ मैं। Nida Dar, she brings with her an experience of 82 ODIs and has picked up 73 wickets as well. She has also scored 1186 runs in ODI cricket with the willow in hand. So batting से रन देख सकते हो, विकेट्स आप देख सकते हो, 82 ODIs में 73 विकेट्स है एंड काफ़ी ज़्यादा एक्सपीरियंस है, इसलिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट एंड जो ग्रैंड लीग की कैप्टन वाइस कैप्टन पिक जो है निकल कर आ सकते हैं। उसके बाद में जावेरिया खान है, इनका भी जो एक्सपीरियंस है वो काफ़ी ज़्यादा है, सत्ताईस सौ से ऊपर रन है ट्वेंटी नाइन के एवरेज के साथ में एंड लाइक बोल सकते हो कि काफ़ी ज़्यादा लाइक एक डिकेड से ना बैटिंग करती हुई आ रही है जवेरिया खान पाकिस्तान के लिए। सो एक भरोसेमंद बैट्समैन निकल कर आ सकते हैं। सो ये हो गया पाकिस्तान की तरफ से जो इंपॉर्टेंट लाइक ग्रैंड लीग के कैप्टन वाइस कैप्टन आपके लिए रह सकते हैं। उसके बाद में डियांड्रा डोटिन है, she was in decent form in the hundred tournament that was held this year. So hundred में काफ़ी अच्छी फॉर्म में थी। उसके अलावा in the eight inning that she played Dottin scored one forty six run and at average of twenty point eight five. She has scored three zero five zero run in ODI cricket at an average of twenty eight point two four. And बाकी आपने इनका हेड टू हेड का एवरेज ज़रूर से देखा, वो भी लाइक काफ़ी ज़्यादा ज़बरदस्त था। सो काफ़ी ज़्यादा ऑप्शन जो बनते हैं डियांड्रा डोटिन को कैप्टन वाइस कैप्टन बनाने के जो ग्रैंड लीग में आप ट्राई कर सकते हो। बाकी स्मॉल लीग के लिए स्टेफनी टेलर काफ़ी अच्छी पिक हो सकती है and Nida Dar as a vice captain काफ़ी सेफ पिक रह सकते हैं अगर आप टीम में करना चाहो तो। एक बार मैं दिखा भी देता हूँ आपको क्या कुछ आज के लिए टीम रह सकती है।
सो, ये तो रह सकते हैं आज के लिए जो मेरी कुछ टीम है जिसमें मुनीबा अली एंड काइशा नाइट को एज अ विकेट कीपर है। उसके अलावा मेरे पास काइशोना नाइट है देन डियांड्रा डोटिन है देन जावेरिया खान है। उसके अलावा ऑलराउंडर सेक्शन की जब बात करते हैं तो इधर से मैंने एक मेन प्लेयर को ड्रॉप किया वो मैं आपको बताता हूँ आगे। उसके बाद स्टेफनी टेलर है हेली मैथ्यूज़ है देन नीदा दार है। बॉलिंग सेक्शन में अमीन है डियाना बैग है मोहम्मद है। चाहो तो आप नासरा संतू को भी पिक कर सकते हो अमीन या डियाना बैग की जगह पर। एक बार मैं आपको बताता हूँ अब ऑलराउंडर में से मैंने किसको छोड़ा है। आलिया रियाज को मैंने इधर से मिस किया। अगर आप इनको पिक करना चाह रहे हो तो कर सकते हो। उसके अलावा ये रह सकती है एंड अगर एक रिस्क रिस्क टेकर जो प्लेयर है रिस्क टेकर जो प्लेयर है मैं आपको बता देता हूँ कि ग्रैंड लीग के लिए जावेद को ट्राई कर सकते हो। टीम में 8.5 रेट में आपको मिल जाएगी। एंड चाहो तो लाइक इधर से दियाना बैग को आप ड्रॉप करो या फिर इधर से मैं मुनीबा अली को भी ड्रॉप करके आप इनको पिक कर सकते हो अगर टीम में थोड़ा सा डिफरेंशियल जाना चाह रहे हो तो। भाई कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करूँ Stafanie Taylor, Hayley Matthews, Nida Dar. Allrounder section women's cricket में हमेशा से लाइक ज़ोरदार रहा है एंड इन्हीं को आप कैप्टन वाइस कैप्टन जो है ट्राई करो तो ज़्यादा बेहतर रहेगा स्मॉल लीग टीम में। बाकी ये तो रहेगी अभी के लिए टीम एंड वीडियो। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक जरूर से कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना एंड बेल नोटिफिकेशन जो उसको भी प्रेस कर लेना। कोई भी अगर फीडबैक सजेशन हो तो मेरे कमेंट सेक्शन में आप बता ही सकते हो। बाकी अभी मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही जल्द। आई होप आप इस मैच में काफ़ी अच्छे से विन करो, स्मॉल लीग एंड ग्रैंड लीग दोनों ही। बाकी मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही जल्द।